अध्याय पंद्रह, डरावना दर्पण। एक पुराने अद्भुत महल की छत को याद रखने में विफल रहने पर वहां एक दर्पण लटका हुआ था जिसे एक अलग ब्रह्मांड में प्रवेश माना जाता था। अपने आकर्षक आवरण और धुएंदार परिपक्व कांच के साथ दर्पण सदियों से जागीर में था और बदनाम होने के कारण रुचि और भय दोनों का एक स्रोत बुड़बुड़ा रहा था। Sarah, दूसरी दुनिया की एक निश्चित राहगीर, ने डरावने दर्पण की कथाएं सुनी थी और गुप्त अवशेष के पीछे की वास्तविकता को प्रकट करने के लिए आकर्षित हुई थी। वास्तविक जागीर धुंधली भव्यता की स्थिति थी। इसके मार्ग वहां रहने वाले लोगों की यादों के साथ प्रतिध्वनित होते थे। भंडारण कक्ष किसी भी मामले में भय की भावना रखता था, जैसे कि उसने रहस्यों और दुर्भाग्यों को देखा था। जैसे ही Sarah ऊपरी कमरे में घूमी, वह तुरंत दर्पण की उपस्थिति का पता लगा सकी। हवा पर ऊर्जा का आरोप लग रहा था और दर्पण के शीशे में एक चलती धुएं का कोहरा था जो अपने रहस्यों को छिपाता था। उसे जागीर के संरक्षक ने बताया था कि जो लोग दर्पण में देखते थे वे एक अलग ब्रह्मांड को देखते थे, एक ऐसी दुनिया जिसमें भूत की आकृतियां और विचित्र दृश्य थे। कुछ लोगों ने दावा किया कि उन्हें वास्तविक दर्पण में लाया गया था, जैसे कि यह एक वैकल्पिक वास्तविकता का प्रवेश द्वार था। रुचि और भय की भावना के साथ Sarah दर्पण की ओर बढ़ी और उसकी गहराई में देखी। जैसे ही उसका रूप उसे पीछे मुड़कर देखने लगा, दर्पण के अंदर धुएं का कोहरा घूमना और हिलना शुरू हो गया। शायद दर्पण में ऊर्जा का एक अचूक अतिप्रवाह था, एक दैनिक अस्तित्व दूसरी दुनिया से जुड़ा हुआ था। शीशा उसे लुभाने के लिए दिखाई दिया और कुछ ही समय में उसने महसूस किया कि वह खुद को इसकी गहराई में लाया जा रहा है। जैसे ही वह धुएं के प्रवेश द्वार से गुजरी, उसने एक ऐसी दुनिया में प्रवेश किया जो किसी और की तरह बिल्कुल नहीं थी, एक अलौकिक क्षेत्र जो अतीत की वास्तविकता में मौजूद प्रतीत होता था। इस शक्तिशाली पहलू में उन्होंने अलौकिक आकृतियों और भ्रामक दृश्यों का अनुभव किया। आकृतियों ने दुर्भाग्य और लालसा की अपनी कहानियों पर चर्चा की और दृश्यों में एक अलौकिक स्टनर था जिसने वास्तविक दुनिया के नियमों को चुनौती दी। जैसे ही Sarah ने दर्पण के अंदर वैकल्पिक दुनिया की जांच की, उसे समझ में आया कि यह वह जगह थी जहां खोए हुए आत्माओं को शरण मिली, एक ऐसा क्षेत्र जहां अतीत और वर्तमान मेल खाते थे। आईना उन लोगों के लिए एक प्रवेश द्वार में बदल गया था जिन्होंने अपने अतीत की दुनिया में आराम का पता लगाने की कोशिश की थी।
प्रत्येक अनुभव के साथ Sarah ने दर्पण के अनुभवों के से शैटो के पिछले निवासियों के साथ इसके जुड़ाव और उन आत्माओं का अधिक गहराई से अध्ययन किया जिन्होंने स्थानापन्न पहलू में उनकी दिशा का पता लगाया था। दर्पण ब्रह्मांडों के बीच एक विस्तार था जो महत्वपूर्ण संबंध की स्थिति थी। जैसे ही वह दर्पण की गहराई से वापस आई, उसे एहसास हुआ कि यह कुछ भी नहीं बल्कि भय का एक स्रोत था, फिर भी उपस्थिति के रहस्यों को समझने का एक मार्ग था। दर्पण ने खोए हुए आत्माओं को आराम दिया था और सामान्य से परे एक क्षेत्र के साथ एक जुड़ाव दिया था। Sarah ने चमत्कार की भावना के साथ जागीर छोड़ दी, यह महसूस करते हुए कि डरावना दर्पण एक ऐसी दुनिया की कुंजी रखता है जिसने स्पष्टीकरण का विरोध किया, एक ऐसा अस्तित्व जहां दूसरी दुनिया और मानव आत्मा शामिल हो गए।